ओम गणेशाय नमः। नवरात्रि के व्रत अब समापन की तरफ हैं। कल अष्टमी है और अष्टमी की पौराणिक कथा इस प्रकार से है। पौराणिक कथा के अनुसार माता पार्वती ने भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए हजार वर्ष तक कठोर तपस्या की। इस दौरान पार्वती माँ को पानी और भोजन से वंचित रहीं, जिससे कि उनका पूरा शरीर काला पड़ गया। माता पार्वती की घोर तपस्या को देखकर भगवान शिव प्रसन्न हुए और उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया। नवरात्रे अब अंतिम पड़ाव पर पहुंच चुके हैं। आज माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप आदि शक्ति महागौरी की पूजा की जाती है। आठवें दिन की पूजा देवी के मूल भाव को दर्शाती है। देवी भगवत पुराण में बताया गया है कि देवी माँ के नौ रूप और दस महाविद्या सभी आदि शक्ति के अंश और स्वरूप हैं, लेकिन भगवान शिव के साथ उनकी अर्धांगिनी के रूप में महागौरी सदैव ही विराजमान रहती हैं। इनकी शक्ति अमोघ है और फलदायिनी है। महागौरी की पूजा मात्र से ही भक्तों के सभी पाप धुल जाते हैं और वह व्यक्ति अक्षय पुण्य का अधिकारी हो जाता है। महागौरी की पूजा से भक्तों को प्रसन्नता, सुख, शांति और समृद्धि प्राप्त होती है। ज़्यादातर घरों में नवरात्रि की अष्टमी तिथि के दिन ही कंजका का पूजन किया जाता है। कहीं-कहीं पे नौमी तिथि को भी कंजकाओं की पूजन किया जाता है। mahagauri ki katha। श्री महागौरी की कथा। देवी भगवत पुराण के अनुसार देवी पार्वती अपनी तपस्या के दौरान केवल कंदमूल, फल और पत्तों का आहार किया करती थी। बाद में माता केवल वायु पीकर ही रहती थी। तप करना आरंभ कर दिया। तपस्या से माता पार्वती को महान गौरव प्राप्त हुआ है और इससे ही उनका नाम महागौरी पड़ गया है। माता की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उनको गंगा में स्नान करने के लिए कहा। जिस समय माता पार्वती गंगा में स्नान करने लगी, तब देवी का एक स्वरूप श्याम वर्ण के साथ प्रकट हुई, जो कि कौशिकी कहलाई, और एक स्वरूप उज्जवल चंद्र के समान प्रकट हुआ, जो महागौरी कहलाई। माँ महागौरी अपने हर भक्त का कल्याण करती हैं और सभी समस्याओं का समाधान भी करके देती हैं। देवी भागवत पुराण के अनुसार महागौरी का वर्ण रूप से गौर अर्थात श्वेत है और इनके वस्त्र और आभूषण भी श्वेत रंग के ही हैं। माँ का वाहन वृषभ अर्थात बैल है, जो भगवान शिव का भी वाहन है। माँ का दाहिना हाथ अभय मुद्रा में है और नीचे वाला हाथ में माँ दुर्गा शक्ति का प्रतीक त्रिशूल लेकर खड़ी हैं। महागौरी के ऊपर वाले हाथ में शिवजी का प्रतीक डमरू है। डमरू धारण करने के कारण माँ को शिवा के नाम से भी जाना जाता है। माँ का नीचे वाला हाथ अपने भक्तों को अभय प्रदान करता है और माँ शांत मुद्रा में दृष्टिगत हैं। देवी के इस रूप की प्रार्थना करते हुए देव और ऋषिगण कहते हैं, सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। जय महागौरी की धन वैभव की अधिष्ठाती देवी हैं महागौरी। माँ महागौरी अपने भक्तों के लिए अन्नपूर्णा स्वरूप भी हैं और यह धन वैभव और सुख शांति की अधिष्ठाती देवी भी हैं। सांसारिक रूप में इनका स्वरूप बहुत ही उज्जवल, कोमल, श्वेत वर्ण और श्वेत वस्त्रधारी है। देवी महागौरी का गायन संगीत प्रिय है और यह सफ़ेद बैल पर सवार हैं। इस दिन पूजा करने से कंचकाओं का माँ प्रसन्न होती हैं। कुछ लोग नवमी के दिन भी कन्याओं का पूजन करते हैं, लेकिन अष्टमी के दिन कन्या पूजन करना श्रेष्ठ रहता है। कन्याओं की संख्या नौ हो तो अति उत्तम है, नहीं तो दो कन्याएं भी आप पूजा कर सकते हैं। अष्टमी तिथि के दिन नारियल का भोग लगाने की परंपरा है। भोग लगाने के बाद नारियल का प्रसाद बांटें। वहीं जो भक्त कन्या पूजन करता है वे हलवा, पूड़ी, सब्जी और काले चने का प्रसाद विशेष रूप विशेष रूप से बनाया जाता है। माँ की पूजा करते वक्त भक्तों को गुलाबी रंग के कपड़े पहनने चाहिए, क्योंकि गुलाबी रंग प्रेम का प्रतीक माना जाता है। अष्टमी तिथि पर महागौरी की पूजा का विधान भी बाकी दिनों की तरह ही है। जिस तरह सप्तमी तिथि को माता की पूजा की जाती है, व्रत रखा जाता है, उसी तरह अष्टमी तिथि को भी शास्त्रीय विधि से ही पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन माता के कल्याणकारी मंत्र इस दिन माता के कल्याणकारी मंत्र ओम देवी महागौर्य नमः का जाप किया जाता है और माँ को लाल रंग की चुनरी चढ़ाई जाती है। सबसे पहले लकड़ी की चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर महागौरी की मूर्ति या तस्वीर को स्थापित करने के बाद ही महागौरी यंत्र रखकर स्थापना करनी चाहिए। माँ की कांति भक्तों को सौंदर्य प्रदान करने वाली मानी गई है और हाथ में सफ़ेद फूल लेकर माँ का ध्यान करें और फूल अर्पित करें और विधिवत पूजन करें। महागौरी को रात की रानी के फूल बहुत ही प्रसन्न हैं, बहुत ही पसंद हैं। जय माता दी।